लोकसबाद चुनाव में बीजेपी बहुमत से कैसे दूर रह गई? इसका जवाब तलाशने में पार्टी से लेकर राजनीती के जानकार तक जुटे हुए हैं. लेकिन ओर्चा में एक संत्र ने इसकी वज़ा बता दी. संत्र राजेंद्र दासजी महराज ने बताया कि आखर क्यों बीजेपी को बहुमत नहीं मिला? क्यों नहीं मिली? संत्र राजेंद्र दासजी महराज का दावा हैरान करने वाला है. उन्होंने कहा कि ओर्चा के राम राजा सरकार ने नरेंद्र मोदी को प्रधान मंत्री बनाया. लेकिन वो राम राजा सरकार के दर्शन करने नहीं आये. और यही वज़ा है कि इस बार उ बहुमत से आई और उस समय भी ये बात कही गई थी कि वो जो हम लोगों का संकल पे वो पूरा हो तो प्रधान मंत्री राम राजा सरकार का दर्सन करें लेकिन नहीं अब तक हो पाया उसका परिणाम भी सामने आ गया मोधी बहुमत से दूर क्यों हुए जगत गुरू श्री राजेंदर दास जी महराज ने सिर्फ यही नहीं बताया बलकि 2014 में मोधी प्रधान मंत्री कैसे बने उन्होंने ये भी बताया ओर्चा में चल रही भक्त माला कथा के दौरान राजेंद्र दास जी महराज ने कहा की देश को अच्छी सरकार मिले इसके लिए 2014 के पहले ओर्चा धाम में 18 करोड बार श्री राम जैराम जैजैराम का जब किया गया था जिसके बाद पूर्ण बहुमत से सरकार बनी उस वक्त ये बात कही गई थी कि संकल्प पूरा होने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी राम राजे सरकार के दर्शन करें लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया जिसकी वज़ह से इस बार पूर्ण बहुमत नहीं मिल सकी एक बात हम प्रसंगवस बता रहे हैं इसी ओर्चा धाम में 2014 के पहले 18 करोड स्री राम जै राम जै जै राम का जब सविधी हुआ था उसी के परिणाम से अच्छी सरकार आई बहुमत से आई और उस समय भी ये बात कही गई थी कि वो जो हम लोगों का संकल्प है वो पूरा हो तो प्रधान मंतरी राम राजा सरकार का दरसन करें लेकिन नहीं अब तक हो पाया उसका परिणाम भी सामने आ गया जगत गुरू श्री राजेंद्र दास जी महराज ने कहा कि जो कसर रहे गई है वो पूरी हो सकती है अगर प्रधान मंतरी ओडशा आकर श्री राम राजा सरकार को दंडवत करें कि चलो कोई बात नहीं अब थोड़ी कमजोरी तो कसर तो रहे गई तो कोई बात नहीं कसर रहे गई तो रहे गई लेकिन अभी भी कसर पूरी हो जाएगी इस देश के होने वाले प्रधान मंत्री मोदी जी को अपने पूरे परिकर के सहत ओर्चा धाम में राम राजा सरकार के चरणों में दंडवत करने जरूर आना चाहिए बीज़पी को बहुमत क्यों नहीं मिली ये तो राजनीतिक मंथन का मुद्धा है लेकिन जगत गुरू श्री राजेंद्र दाज जी महराज ने इसकी वज़ा प्रधान मंत्री का ओर्चा ना आना बताया है और मोदी से ओर्चा आकर राम राजा सरकार के दर्शन करने की अपील की है और चा से रिदेश कुमार के साथ न्यूज 18 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट अब आपको दिखाते हैं लूट की एक वारदात सिंग रॉली में लुटेरों ने दिन दहड़े एक श्रक्स को